Hi friends, today we will learn class 7 mathematics chapter 9 perimeter and area 9.1 question 7 and 8. So let's start. Question 7. A B C is right angle triangle. तो ये ये वाला जो ट्रायंगल है वो एक राइट एंगल है क्योंकि इसमें ये वाली साइड राइट एंगल बनाती है। A D is perpendicular to B C जो ए डी है वो बी सी का परपेंडिकुलर है। If A B is five centimetre अगर अगर ए बी कितना है? ए बी अगर फाइव सेंटीमीटर है बी सी थर्टीन सेंटीमीटर है बी सी थर्टीन सेंटीमीटर है, और जो ए सी है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है और ये ए सी ट्वेल्व सेंटीमीटर है तो इसका area क्या होगा? और हमें जो ए डी है इसकी भी लेंथ इसकी, इसका, इसकी लेंथ भी निकालनी है तो हम इसका area निकाल लेते हैं। इसका area क्या होगा? Twelve plus thirteen is twenty five and twenty five plus five is equal to thirty तो इसका area होगा थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हम इस फार्मूला की हेल्प से आंसर निकालेंगे। Area निकाल दिया तो हम इस area की हेल्प से आंसर निकालेंगे। पहले इसको इरेज कर देते हैं। ट्रायंगल के area का क्या फॉर्मूला होता है? यस, ट्रायंगल के area का फॉर्मूला होता है हाफ इंटू बेस। बेस है इसमें थर्टीन, मल्टीप्लाई हाइट, हाइट दी नहीं हुई तो हाइट हमने एच मान ली और इसका area कितना आया था? थर्टी। तो ये जो ये डिवाइड में है ये वाली इक्वेशन, तो इसको उधर ले जाके मल्टीप्लाई में कर देंगे और जो ये दो इक्वेशंस मल्टीप्लाई में इसको उधर ले जाके हम डिवाइड में कर देंगे। तो हम इसको अच्छे से लिख देते हैं। और thirty multiply two by thirteen multiply one, तो इधर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा सिक्सटी डिवाइडेड बाय थर्टीन। तो इसका आंसर है sixty sixty by thirteen centimetre इसका आंसर है। तो अब हम एट्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन में क्या है? A B C is isosceles with A B is equal to A C. तो आइसोसेलेस वो ट्रायंगल होता है जिसकी दो साइड्स तो इक्वल होती है और एक साइड इक्वल नहीं होती। तो इसमें इसमें ए बी और ए सी इक्वल है और उनकी क्या लेंथ है? सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और जो इसमें बी सी है वो है नाइन सेंटीमीटर। तो हमें इनसे क्या, और इसकी जो इसमें हाइट क्या दी हुई है, इसकी जो हाइट है ये हाइट ये हमें सिक्स सेंटीमीटर दी हुई है और हमें ना ये वाली हाइट जो ए बी के परपेंडिकुलर है सी ई, हमें वो इसमें निकालनी है और पहले हमें निकालना है इसका area. तो हम पहले इसका area फाइंड करते हैं।
तो हम इसका area कैसे निकालेंगे? ट्रायंगल के area का फॉर्मूला होता है हाफ, क्या होता है? Half into base into height. तो हाफ, अरे यार कलर पेंसिल, तो इधर है हाफ, बेस क्या दिया हुआ है नाइन सेंटीमीटर और हाइट दी हुई है सिक्स सेंटीमीटर। तो इसका आंसर क्या आएगा? हमने टू को इससे कट करा three and nine multiply three is equal to बताओ यस ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन इसका area आ गया। तो हम इस area की हेल्प से हम ये निकालेंगे, तो ये निकालते हैं। तो ट्वेंटी सेवन इसका area है, तो इसमें हमने किया हाफ, यही फॉर्मूला लगा के वापस मल्टीप्लाई, बेस क्या है? बेस है सेवन पॉइंट फाइव, तो हम इसको हम सेवेंटी फाइव बाई टेन भी लिख सकते हैं। तो हमने इसको सेवेंटी फाइव बाई टेन लिख के इधर मल्टीप्लाई हाइट दी नहीं हुई, तो लेट्स हाइट भी एच, और area कितना है ट्वेंटी सेवन, यस। तो ये जो डिवाइड डिवाइड में हम इसको उधर ले जाके मल्टीप्लाई में कर देंगे और जो मल्टीप्लाई में उनको हम डिवाइड में कर देंगे। तो हम इसको अच्छे से लिखते हैं। तो इधर ट्वेंटी, अरे क्या हुआ, twenty seven multiply two multiply ten divided by, बताओ बताओ क्या आएगा डिवाइडेड में? Very good, seventy five multiply one. तो हम इसको कट कर सकते हैं, हम इसको फाइव से कट करेंगे, इधर आएगा टू और इधर आएगा, बताओ क्या आएगा, इधर आएगा यस फिफ्टीन। तो ये दोनों हम थ्री से कट करते हैं, ट्वेंटी सेवन और फिफ्टीन को, तो इधर आ जाएगा, बताओ यस, इधर आएगा नाइन और इधर आएगा फाइव। तो अब आगे ये नहीं कट कट हो सकते, तो अब इधर मल्टीप्लाई करते हैं, nine into two is eighteen and eighteen into two is thirty six, तो thirty six divided by five, तो अब हम इसको लिखते हैं, इधर आएगा फिर thirty six divided by five. तो ये किसी पे नहीं कट होते, तो अब हम इनको डिवाइड कर देते हैं। इसको अच्छे से लिख देती हूँ पहले, डिवाइड की फॉर्म में लिख के फिर हम इसको डिवाइड करेंगे। इधर आएगा thirty six divided by five, तो five five into seven is equal to thirty five and इधर माइनस वन और इधर पॉइंट ज़ीरो और इधर आ जाएगा टू, क्योंकि five into two is ten, तो इधर आ जाएगा फिर ज़ीरो। तो इसका आंसर आ जाएगा, इसका area हमने निकाला था ट्वेंटी सेवन और इस सी ई है सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो हमने इसका area निकाल दिया और हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में नाइन पॉइंट टू स्टार्ट करेंगे। So if you like this video please like it, share it, comment it and don't forget to subscribe it. Bye friends.